कि हेलो स्रुइंट आज हम साइंस में चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर के नियम है गैटिंग टू नौ प्लांट्स यहां पर हम प्लांट्स के वारे पढ़ेंगे मिली प्लांट्स की क्या-क्या पार्ट्स होते हैं फ्रूट प्लॉवर लीव स्टेम और यह ज होती हैं branches होती है जो कि soil के अंदर होती है और शूर्ट सिस्टम होता है उसमें स्टीम ब्रैंचेज लीफ फ्लॉवर्स फ्रूट यह सब चीज़ों होती है जो कि ground के ऊपर होती है पहली बात करते हैं आप सिस्टम की जो plant का part soil के अंदर found होता है उसके अंदर पाया जाता है उसे मेली क्या बोलता है रूट कुछ रूट्स हो है वह हम लोगों के द्वारा भी खाया जाता है मेली रूट्स के functions क्या है यह वाटर प्रोवाइट करता है प्लांट को बूल बनाने के लिए इस सोईल से फटर एब्जार्फ करके न्यूट्रेट्स एब्जार्फ करके तरके प्लांट तक पहुंचाता है उसके स्टैम तक पहुंचाता है जो क्या होता है मिली soil erosion नहीं होता और कुछ plants है लाइक करने बीट रूट यह क्या है यह फूड स्टोर करते हैं यहां पर रूट्स मेली टू टाइप्स की है टैप रूट्स और फाइब्रस रूट्स जो इस्टे में बहुत लंबी रूट होती है में रूट होती है जो कि अर्थ क बी…… यह बहुत डूट्स होती है आप कुछ पल्स हूट्स प्लांट से लिक हां यह फाइब्रस रूट्स की फूजी तर नेग्स आता है शूट शूट' प्लांट को इंट्स इसका कि ब्लांट कि फ्लट्स प्ल' फ्लॉट्स करते हैं फ्लूट्स कह टें पर एफिस क्लाजिफाई किया गया है एस हर्ब्स श्रब्स और ट्रीज जो प्लांट्स बहुत शोटे होते हैं अल्मोस्ट हमारी हाइट तक के उन्हें बोलते हैं मेली हब्स यह मेली मैडिसिन और स्पाइस बनाने के लिए काम आते हैं जैसे कि जिंजर गार्लिक सॉफ वीट राइस यह यह सारे क्या है हमारे हर्ब्स हैं हर्ब्स की क्या है कोई भी ब्रांचिज नहीं होती है देन बात आता है श्रब्स जिस प्लांट के बहुत हार्ड और थिम स्टैम होती है उसे मेली श्रब्स बोला जाता है यह हर्ब्स से टॉलर होती है उसे लंबी होती है लेकिं ट्रीज स ऐसी स्पॉसके जो मेंको बैंयां टी के सारी काड ट्रीज है और कुछिजे लाइक को को कोटनाइट पाल्म इन्के कोई ब्रांचिस नहीं बट यह बहुत यिए और ऑसी चुछ झो अ拼ूनन तूस्रय च्ण्स का सुपोर्ड लेके त्यर्लों her और जिस प्लांट की बहुत वीक स्टैम्स होती हैं यह स्टैड नहीं कर पाते हैं उपर की तरफ इसे ग्राउंड पर ही पढ़े रहते हैं जिन्हें बोलते हैं क्रीपर्स बात करते हैं इस टींग पर कुछ फंक्शन्स की स्टैम्स जो है वो प्लांट को रखता है और स्टैम्स के और प्लांट को ग्रौव करने के रहां के लिए कि रहा चलने के लिए करता है बोदेश के लिए आप आतीयाओ लीव जो है वो मिली food factory होती है plant की यह बहुत thin flat और broad outgrowth होती है stem की यह stem से attached होती है यह मिली जिनने और एक points निकला होता है इसका जिनने बोलते है यहां leaves के parts are like petiole lamina midriff and wins petiole जो है plant का वो पार्ट है जहसे leaf और stem तोनों attached रहते है प्लांट्स है like wheat, rice, maize इन पर क्या होता है petiole नहीं होता तना आती ही lamina जो broad expanded part होता है leaf का उसे mainly lamina बोलते है leaf blade बोलते है यह green color का होता है क्योंकि इसमें क्या है chlorophyll presence होता है जो food होता है वो mainly photosynthesis के through बनता है इस part में plant में देना आता है midriff and ways जो leaf के stock होती है जोगे कि stem का ही part होता है वो leaf की बीच में ऐसे continuous होके चली जाती है जिसे बोलते है midriff और midriff की जो branches निकली होती है वेंस में convert होते हैं जोगे बहुत सारा network बना रही होती है leaf में यह मिली water और minerals transport करने के लिए काम आता है leaf में और food भी carry करने के लिए काम आता है leaf में और जो arrangement है वेंस की leaf में उसे बोलते है venation यह मिली two types की होती है reticulate venation और parallel venation कोई भी waste एक network form करती है leaf के across मतलब midriff की दोनों site network form करती है उसे बोलते है reticulate venation जैसे की people, china rose, mustard, mango इन सबके जो leaves होती है reticulate venation की होती है then parallel venation वो हुआ जिसमें waste जो है वो parallel run करती है leaf में जैसी की banana, maize, bamboo, sugar, cane इनकी जो leaves होती है इसमें parallel venation होता है बात करते है leaves जो मिली क्या काम करती है इसके जो main function relief का वो food बनाना है leaves generally green color की होती है क्योंकि उसमें green color substance present रहता है जिसे बोलते है chlorophyll food की manufacturing बनने का process होता है leaf में वो मिली sunlight chlorophyll के presence में होता है जो कि water और carbon dioxide को use करके बनाते है और इस process को बोलते है photosynthesis then इस process के through oxygen जो है वो बहार निकलती है food जो है वो मिली prepared होता है starch की form में तो food को बनाने के लिए mainly sunlight जो है बहुत जरूरी होता है तरन आता है transpiration जो plants है वो मिली water lose करते है leaves के through अपनी body को cool रखने के लिए और इस process को बोलते है transpiration उसके बाद इनके droplets होती है वो contents होगे water vapor की form में convert हो जाती है जो transpiration है वो leaf को cool करने के लिए काम आता है यह जो process है यह मिली help करता है nutrients को transport करने के लिए plants में transpiration जो है वो मिली water cycle को maintain भी करता है nature में then other respiration जो gases का exchange होता है plants में leaves में से बुलेंगे milium respiration leaves में जो है बहुत small pores होते हैं जहां से वो carbon dioxide लेते हैं और oxygen को बाहर निकालते हैं इस पार आता है flower flowers होते हैं में बहुत sizes के होते हैं सब color flowers होते हैं कुछ organs होते है plant reproduction के तो में पार्ट सब फ्लॉवर्स के लाइक सेपल्स पैटल्स टैमल्स पिस्टिल सेपल्स जो है वो स्मॉल ग्रीन लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है जो की flower के करता है यह मिली पैटल्स को ट्रॉट करके रखता है बर्ड स्टेच पे पर बहुत चोटा है तब ग्रो होता है तब वह एक green कल्यर स्ट्रक्चर से ने आूट कवर्ड होता है वह उन्हां बोलते मिली सैपल्स पेटिल्स जो होता है वह फ्लैट प्रॉट और एक कलरड इस्ट्रक्चर्स तो ताईquinho ने बहुत साथी लेयर्ज होते देते हैं न कर दो लौंग थिन ट्रक्टर होता है जिसे पूलते हैं फिलामेंट और उसकी उपर चोटा से च्छास्ट होता है उसके उपर एटैच रहता है जिसे बोलते है तार यह गुल्वार्ट का इनर्मोस्ट कुष्तल यह ओता है ये टॉप पोशन में में होता है मिली जीसे मूलते है इस्टाइल और इसे've लिर्टे जोह एट बहूत थिकेटंड ओवरी पे जोती है और जो होती है और每 खोलते हैं अफी में ऑसके ट्पिक बॉलीनेशं लजो फ्लावर डेवलेब्र प्रूट में कब होता है जब उसमें पॉलन घृजंट होते हैं वह जाते हैं और इस प्रीक होते हैं इस को में ली बहुत तरीकी किसे होता है कुछ एजेंट से पॉलिनेशन के जैसे की बटाफलाइ जब बटाफलाइ टावर वे बैठती है तो इसके नियू फ्लावर अर फूर्ट जन्रेट होता है